गुद मॉर्निंग इस्टुदेंट्स वेलकम तो ऑनलाइन क्लास तुड़े इस यूर चैप्टर नंबर थ्री वी आर बन अभी तक आप लोगो ने फर्स्ट और सेकंड चैप्टर पढ़ा है तुड़े इस यूर न्यू चैप्टर दैट इस वी आर बन आपको मीनिंग समझ म आरा होगा कि चैप्टर का नेम ही है वी आर बन हम सब एक हैं we celebrate many occasions together with our families relatives and friends हम कई सारे जो तिवहार होते हैं, हम अपने family के साँब चैप्री ने बचतारों के साफशान दोस्तों के साफ़ चैप्री चैप्रेट बर्ढेटмы We celebrate birthdays, marriages and festivals जैसे birthday हो गया, marriage हो गया, कोई भी तिवहार हो गया हम उसे अपने परिवार के साथ, अपने रिस्तिदारों के साथ और अपने दोस्तों के साथ celebrate करते हैं Such occasion brings us joy, blessings and happiness ये जो तिवहार होते हैं, हम जब अपने परिवार के साथ रहते हैं एपने रिस्तिदारों के साथ रहते हैं, तो हमें بहुत सारी दुआएं मिलती है, हमें बहुत सारी खुशी मिलती है Means क्या हो गया कि ऐसे जो तिवहार होते हैं, हमें blessings देटे हैं और हमें बहुत सारी दुआएं और खुशिया देते हैं India is a land of festivals हम ये भी कह सकते हैं कि जो भारत है वो एक तिवहार की भूमी है We celebrate national and religious festivals यहां पे हम बहुत सारे राष्ट्रिये और धार्मिक तिवहार मनाते हैं Celebrations help us live together happily and peacefully और जो तिवहार है इसकी मदद से हम कई सारे लोग एक साथ होते हैं और बहुत अच्छी करीके से हम बहुत मनाते हों चीज को ठीक है Means यह कहने का हो गया कि अकसर होता है कि बहुत सारे लोग दूर दूर होते हैं लेकिन जब कभी कोई भी तिवहार होता है तो जोस्ते हम सब साथ आ जाते हैं इसकी लिए chapter का नेम है We are one India is a secular state भारत जो है एक secular state है secular means होता है धर्म निरपेच मतलब कहने का यह है कि जो इंडिया है It is not considered to with religion मतलब यह किसी भी धर्म से related नहीं है कि इसमें के वाल एक ही धर्म के लोग रहते हैं इसलिए इससे secular state कहा गया है It is the birthplace of Hindus, Sikhis, Jainis and Buddhists यहाँ पे Hindu का birthplace, Sikh का birthplace, Jain धर्म का birthplace और बुद्ध धर्म का भी birthplace माना गया है Other major religions of the world such as Christianity, Islam, Judaism, ETC और भी बहुत सारे धर्म है जैसे Christian हो गया, Islam हो गया बहुत सारे धर्म भी यहाँ यहाँ बहुत सारे धर्मों का यहाँ पे birthplace है are also practiced by the people of India People of every religion come together to celebrate and honor their duties बहुत सारे धर्म के अलग-अलग भारत में अपने अपने देवी देवताओं का सम्मान करते हैं और हम भी ऐसा नहीं है कि हम केवाल अपने धर्म का सम्मान करते हैं दूसरों के धर्म का भी दूसरों के देवताओं का भी हम सम्मान करते हैं और यहीं हमें बढ़ावा देता है कि हमारे लोगों में कितना भाई चाहरा है और हम यहां के लोगों को इस नाम से भी जानते हैं कि भारत में एक्ता में अनिक्ता है इसमें कुछ वर्ड्स हैं मैं उन वर्ड्स की मीनिंग लेके चैन कर दे रही हूं तो आप उसे अपने book में लिख लेजएगा अभी यहां तक मैंने पढ़ाया है next turn पे मैं आपको इसके आगे explain करूँगे नहीं समझ में आएगा मुझे फिर से पूछना मैं फिर से explain करूँगे Thank you